दिन के ग्यारा बजे हैं अस्सलामौलाइकूम ये रेडियो पाकिस्तान है मुदस्सरा अथर से खबरें सुनिये आहम खबरों का खुलासा दफ्तर खारेजा ने आसिया बीबी की पाकिस्तान से बाहर जाने की इतलात मुस्तरत कर दी है भारती फोज की कंट्रोल लाइन के सेक्टर थंप पर बिला इश्ट्याल फारिंग से एक सिपाही शहीद हो गया है सुप्रीम कोट ने अता अल्हाग तासमी की बतौर चेहर में पाकिस्तान टेलिवीजन तकरूरी गेर कानूनी करार दी है अफगानिस्तान के सुबे बगलान में अफगान और गेर मुलकी फोर्सिस की मुश्तरका कार रवाई में 16 तालिबान हलाक हो गए हैं खबरें तफसील से विफाकी काविना का इजलास इसलामाबाद में जारी है वजिर आजम इमरान खान सदारत कर रहे हैं दफ्तर खारजा के तर्जमान डॉक्टर मुहमद फैसल ने आसिया बीबी की बेरून मुलक रवानगी से मुटालिक रिपोर्टों को मुस्तरद कर दिया है आज रेडियो पाकिस्तान से बाते करते हुए उन्होंने कहा कि आसिया बीबी अब भी पाकिस्तान में है उधर वजिर इतलात नश्यात फवाद चोधरी ने अपने एक ट्वीट पेगाम में इस बात पर अफसोस जाहिर किया है कि शैसुर्कियों की खातिर गलत खबर को शाया करना रिवायत बन गई है उन्होंने कहा कि आसिया बीबी का मुकदमा एक हसास मौमला है और मुल्क से बाहर जाने की खबर तस्दीक के बगएर शाया करना इंतहाई गेर जिम्मेदाराना है कंट्रोल लाइन के थब सेक्टर में भारत की बिला इश्टियाल फारिंग के नतीजे में एक फौजी जवान जहीर एहमत शहीद हो गया है फौज के शुबाय तालुकाते आमा ने आज एक बयान में कहा है कि शहीद फौजी का तालुक जिला भिंबर की तहसील सुल्तान पूर के एक गाउं से है सुप्रीम कोट ने अतालुकात कास्मी की बतौर चेर्मेन पाकिस्तान टेलिविजन तकरूरी गैर कानूनी करार दी है फैसले का एलान जस्टिस उमरता बिंदियाल और जस्टिस यहिया अफरीदी पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने किया फैसला रवा साल 26 फरवरी को महफूस किया गया था फैसले में कहा गया है कि अतालुकात कास्मी की पाकिस्तान टेलिविजन के बतौर चेर्में तकरूरी में कवाइद जवाबित पर अमल नहीं किया गया अदालत रुजमा ने अतालुकात कास्मी की तरफ से जारी तमाम इंतजामी एहकमात भी गैर कानूनी करार दिये हैं अदालत ने अतालुकात कास्मी को तन्खा और मराद की मद में दी जाने वाली 19 करोड 60 लाग से जायद भी वापस लेने का हुकम दिया है अदालत ने कहा कि ये रकम साबिक वजर खजानाई सागडार साबिक वजर इतलाद परवेजर रशीद और वजर आजम के साबिक प्रिंस्पल सेकरटरी फवाद हसन फवाद से वसूल की जाए क्यूंके वो इस गैर कानूनी तकरूरी के जिमेदार हैं अदालत ने विफाकी हुकूमत को पाकिस्तान टेलिविजन का मस्तकिल मैनेजिंग डारेक्टर तायनात करने की हिदाइप की है बेनलक्वामी सूफी कॉंफरंस आज मुलतान में हो रही है तबक्व है कि सरदर डाक्र आरिफ फल्वी कॉंफरंस से कलीदी खिताब करेंगे वजिर अला पंजाब सरदार अस्मान बुजदार और वजिर खारज़ाशा महमुत पुरेशी इस मौके पर महमाने खुसूसी होंगे मुमताश शायर जॉन एलिया की यार 16 वी मरसी मनाई जा रही है वो 1931 में उतर परदेश के इलाके अमरोहा में पैदा हुए उन्होंने 1957 में पाकिस्तान हिज्रत की और कराची में सकूनत इख्तियार की जॉन एलिया कामन फरिद अंदास कारेन को अपनी तरफ मतवज्जो करता है और उर्दू जबान के लिए उनकी अजीम खिद्मात हमेशा याद रखी जाएंगी उनके मारूफ शेरी मजमूओं में शायद, यानी, गुमान, लेकिन, रमूस और गोया शामिल है जॉन एलिया कौन की अदबी खिद्मात पर सदार्ती तमगा हुसनिकारकरदगी से भी नवाजा गया वो तवील अलालत के बाइस आठ नुमबर दो हजार दो को इंतिकाल कर गए मकबूज कश्मीर में कुल जमाती कॉनफरंस की चेरमें सेयद अली गिलानी ने भारती खासबाना कब्जम मजालिम का शिकार कश्मीरियों से इजहरे यकजहती के लिए नजफ सेले कर्बला तक सालाना वाउक के शुरकाव को खिराज तहसीन पेश किया है अफगानिस्तान के सुबे बगलान में अफगान और गेर मुलकी फाज की मुश्तरका कारवाई में 16 मुसला तालिबान हलाक और 19 सखमी हो गए है बगलान पूलीस के सरब्रा एकराममो देन सारे के मताबखे यक कारवाई पिछले चार रोज के दूरान सुबब बगलान के आके में दंदेहोरी किय गई जिसमें जमीनी और फजायी दोनों कारवाईया किया गई उन्होंने कहा कि कारवाई के दोरान तालबान शर्पसंदों से मतादित देहात खाले करा लिए गए हैं जबके फोर्सिज ने तालबान के जिरे इस्तमाल बड़ी निकदार में असलिहा भी कब्जे में ले लिया खबरें खत्म हुई मज़ीद खबरों और तज्सियों के लिए हमारी वेब साइट है radio.gov.pk और फेस्बुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज आफिशल पर बराहे रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिज़ा कीजिए